नमस्कार साथियो स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल विलेज ग्रीन वर्ड तो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि अपने घर की चत पर सबजियां केसे हुगा सकते हैं देखिए कि मैंने अपनी चत पर मेती और पालक की सबजी बहुत ही अच्छे तरीके से उगा रखी है यह देखिए आसपास एटों का चेंबर बना कर उसमें पॉलितिन बिचा कर और मिट्टी खाद और रेत का मिकसर करके उसमें पालक और मेती के बीच बोहे गए हैं यह पालक 15 दिन का हो गया है और अभी 15 दिन और लगेंगे से इसके बाद हम इसकी सबजी बना सकते हैं देखिए बहुत ही अच्छा पालक है रोजानाएं गर्ज पर ताजी सबजी आं खा सकते हैं कि दस पंदरा दिन में इसमें एक बार पानी भी दे सकते हैं और बीच की क्यारी पे मैंने बीच में कुछ ओनियन के प्लांट भी लगा रखे हैं जो भी बहुत छोटे हैं और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह लाल बटन सब्सक्राइबर जरूर दबाईए और लाइक कमेंट भी जरूर करिए और इस साइड में गम ले भी है इनमें एक में टमाटर का पोदा है जो भी बहुत ही चोटा है और एक में मुली का लगा रखा है और इदर है मेती लगा रखी है जो कि बढ़िया हो गई है इस चार पाव दिन में सब्सक्राइब लाइक हो जाएगी इसमें कर्पतवार भी नियूग रही है कि अगरे थर्मा कोल के कार्टू ने जिन में में इधर भी ओनियन लगा रखे हैं और एक में टोमेटो का प्लांट लगाया हुआ है दोस्तों आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहें दन्यवाद